पंजाब की कमल प्रीट ने टोक्यो ओलंपिक्स में रचा इतिहास महिला डिस्कस थ्रो फाइनल्स में पहुंची कमल प्रीट कोर टोक्यो ओलंपिक्स में महिलाओं की 64 मीटर डिस्कस थ्रो के फाइनल्स में पहुंच गई है भारत ने अब तक एक पदग जीता है लेकिन वेडमिंटन, मुख्य बाजी और होकी से भारत की उमीदें बरकरार है आज कुछ एहम मैच भी खेले जाने है कमलप्रीत कौर ग्रुप B में दूसरे स्थान पर रही उन्होंने पहले प्रयास में 60.25 मीटर स्कोर किया दूसरे प्रयास में उन्होंने 63.97 मीटर का स्कोर किया हलंकि अपने तीसरे प्रयास में कमलप्रीत कौर में 64 मीटर दौर लगाई और गुरुप B में दूसरे स्थान पर रही कमलप्रीत कौर अब 2 अगस्त को डिस्क स्टो की फाइनल्स में पदक जीतने के लिए उतरेंगी अगर वे सफल होती है तो वे ओलंपिक में एथलेटिक्स में पदक जीतने वाली पहली भारतिय महिला बन जाएंगी